पेरा ना अफ़रार बेग एके साथ बीजेपी की सरकार रानी चीजिए एसे यहों के साथ बीजेपी ने बहुत कुछ किया तोको राशन फिरी किया है महिने में दो-दो बार राशन दिये गट बंदन जो है ये ठख बंदन है दो लड़कों का ठख बंदन है एक दिल्ली और एक यूपी दस तारिक को पता चल जाएगा अभी तो बहु आई है और इस पस्ट दस मार्च को पूरा भहमत के साथ देखे सब जो है महिमा मंडे सारे जितने जो बिल में घुज गए थे बिल में जो घुज गए थे गुंडे, बदमाश, मवाली वो सब अब नजर आ रहे हैं चुनावों की घुश्रा हो जाने के साथ-साथ सभी राज्जितिक पार्टियों में मुश्लिम बद्धाता को लेकर खीस्तान मज जाती है सभी राज्जितिक पार्टियां मुस्लिमों को अपनी और बोट डालने की अपील करती हैं लेकिन इस वार मुस्लिम मद्दाता क्या सोचता है कि अब धर्म और जाती पर बटेगा या फिर विकास के नाम पर बोट करेगा कुछ लोग है मेरे साथ जो आईए इनसे बात करते हैं कि इस वार है यूपी में किसकी यह अदेवर राशन दिये हैं लोगों अपकाण तो साब बढ़ी जाएंगे और किसलिए बोट करेंगे और व्याइव और फिरी क्या करें लिए और मकाण नहीं बन रहे हैं मेहगाई तो साब आई है मेहाई में क्या कर सकता आदि मेहाई है विकास भी तो होरहा ब्रावर अ तो चलते रहते हैं तो अखले से घटबंदन किया है क्या कहेंगे अब गटबंदन में देखिए साब अब गटबंदन यह तो बीजेपी की सरकार बनेगी अब की बार भी अब आप अब गटबंदन में लार्सन अनिये डवल डवल दिया है और काम भी सही करें रही रोजगार की बार तो कुछों को नुकरी मिली और कुछों को नहीं बाबाजी की सरकार बनेगी तो अब मिल जाएगी और आप भी कौम रही सब्सक्राइब अच्छी को नहीं है क्या सब्सक्राइब लड़की हूं लड़ सकती हूं लड़का हूं विदेश में बैटूंगा जो राहूल गांदी हैं वो क्या कह रहे हैं लड़का हूं विदेश में जाओंगा और पपू बनूंगा कांग्रेस की सरकार दस सीटें भी आ जाए बहुत बड़ी बात है अब मैं इन से क्या मुझूरी करूं पबलिक परेशान हैं तमाम नेता पिट रहे हैं गामों में सब तमाम नेताओं को भगाया जा रहे हैं घाली पड़ नहीं है रोज देख रहे हूं मैं मोबाइल पर सोसल मीडिया पर तो किसकी सरकार आनी चाहिए बाजपा की सरकार आए ठक बंदन है दो लड़कों का ठक बंदन है एक दिल्ली और एक यूपी दस तारिक को जो है दस तारिक को पता चल जाएगा अभी तो बहु आई है और इस पस्ट दस मार्च को पूरा भहमत के साथ लेकिए गट बंदे की जो रेली हो रही है तो क्या मानते हैं इस बीड़ और मैं आपको बता रहा हूँ दस तारिक के बाद जो है कोई भी नदर नहीं आएगा सब जेल में जाएंगे और सब यहां से यूपी छोड़ देंगे बिल्कुल बिल्कुल बिल्डोदर जो चला है जो सरकार आप मत्रा में हैं मत्रा में जवार वाग जैसा कांड जो है एक सबसे बड़ा कलंग है जहां पर एक परशाशित अधिकारी उच्छ अधिकारी मुकुल दिर्वेदी जी का मडर हुआ एक प्रमोध यादब करके ऐसा बिल्कुल खतम हुआ है जो बचा हुआ है वो भी दस मार्च के बाद खतम हो जाएगा देखिए वो उसका चल रही है अभी खुल जाएगा किसने कि माफिया है यूपी में वह भी जो है दूसरी विपक्षे कही गुंडों ने उनके माफिया किया है अभी देखिए आने दी पी और वह दूसरा काम करें तो काम नहीं किया भी जेपी ने क्या काम नहीं किया मर्द देखिए मुस्लिम की जो परसंटेज है उत्तर परदेश में जितनी भी जितनी भी योजनाएं आई है उस परसंटेज से ज्यादा हमेशा सारी 30% योजनाओं का लाब उठाया है हमने जो है 80,000,000 मकान बनवाएं जिसमें मुसल्मानों की अच्छी खासी संक्या है अभी कुछ है क्या सही कहते हैं क्यों सब्सक्राइब करा दो दाल बंद करा दो खाले पीने बंद करा दो बंद करा दो सब्सक्राइब करते हैं अब जो जो खाना खा रहा है उसको तो खानबर कर रहे हैं सब कर रहे हैं मुसल्मानों पर वह हो रहा है कम चकाँ बोटी तो खानदो मेरा शकील भारती बाद आएगी तो बीजेपी की सरकार आएगी जहां तक है और वकलेज या भी जबी टक कर रहे हैं आपको क्या लगता है आपको किसकी सरकार अच्छा मानते हैं अच्छी सरकार तो वहीं किसके पब्लिक के लिए काम की हो कर दो यह कह रहे हैं कि सबका साथ विकास करती है बाराल यह जो जो खा रहा उसको खानदो यह तो उसके आठ्डोर है किसको किसको घदाब मिलता है अब योगी जी आए अब देखो सबके सबका साथ सबका जिस तरीके से वह बोलते हो वह पूरा खाया तो यह जिकत नहीं है बजट में अरे सब सबस्क्राइब आए तो नहीं बड़ा बजट लेकिन बजट तो पहले ऐसा यह जैसे भी था पहले जैसे यह उनका थोड़ा सा अरे नहीं बड़े बड़े आद्मियों के लिए समझोज रहा है यह तो बिकास के ऊपर है मुद्दे तो यह है कि बिजली बहुत महंगी है बिल बेहिसाब है आज भी जो है ना तो पंके चल रहे है ना कूछ अच्छ सरकार चल रहा है पर बीजेश पी जो काम करती अच्छा करती है लेकिन यह महंगा ही जो है यह मारे डाल रही है मेंगाई मार रही है जिसके नाम है भूडू जो चाहते हैं जिनके बास गार मकान दद्द सब्सक्राइब हैं उनके पास जमीन है उनको तो सरकार यह डाई डाई याफ रूपे दे रही हो जिसके पास मैं कुछ भी नहीं है इसको बटकने को डोल दिया कि बढ़कता रहे जिसको जरूरत है उसके जाइए हमारे पास कोई लेके आए अगलेश बावु कोई अपना प्रतिनीदित बेजे हम उनको डाटा देते हैं कि कितने परसेंट मत्रा में कितने परसेंट लोगों को मकान मिलें अभी अखले जी बुख्यमंति का बैयान आया कि 80 और 20 परसेंट के चुनाव क्या मतलब देखिए हम 80 परसेंट सीटें जीतेंगे 80 परसेंट सीट का आप जो है भाग लगाईए परसेंटेंट के इसाब से हमारी सबह 200 और 200 के बीश में आ रही है असी परसेंट हमने 14 में भी चुनाव लड़ा असी परसेंट पर हमने 17 में भी लड़ा असी परसेंट पर कौन लोग आते हैं बीस परसेंट में वही माफिया जिन पर बिल्डोजर चलना है कि यह और 20 परसेंट में बीजेपी की जितनी भी गॉवर्मेंट ना अभी तक राजनिती पर करें वेदू मुसलिम पर करें लिए जिन पर हम पर बिल्डोजर चला है हम पर सब काम हो रहे हैं क्या नाम बताइए कोन एक माफिया उसको मरबादिया इनकी सोचिस रावरा नाम मुहमद अलताफ है मैं सरकार चाहता हूँ चार कुरसी होती है चार हम अलग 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 तरीके पाए हो गडबन दन की सरकार बना है अगर एक की सरकार होगे तो तानव जैसे योगी करें इसी तानव रहेगी चारों की अलग-अलग सरकार बने गड़बंदन सरकार और विए योजना सभी के लिए हैं आप एक चीज बताइए आप एक चीज बताइए सबके साथ सबके साथ मुसलमान काइज में हमारे यहां पर आप यह बताइए योगी जी तीर तिस्तल का वो कर गये तेहलान सार ने हमारे अविए पर गये तीस अपराल के बाद यह साथ मिलान लिए नहीक हैद है यहां defined देखे दो किलो मीटर के अंदर में जो भी मीट का आस्था को लेके जो अगर ती सिस्थल घोचित हुआ है उसके बाद आप खुब खा सकते हैं लोग भाग खा रहे हैं बोग मैं भी खा रहा हूं बिनान लागु नहीं है क्या पबिलिक नहीं रह रहे हैं यहां पर भगवान श्री कृष्ण का मंदर है अरे सुलिए मेरी बाद है कि बताइए यहां जीता को सब्सक्राइब कोश्लमान की यह इसनी बोरी स्थी हो सब्सक्राइब रहे हैं इन्हें को समय अगर बागी मुस्रम के टैसे हुए मुसल्मानों की छुड़ी पर चली यह बताइए आप मुराद अबार में दंसिंगार हुआ किसकी सरकार थी सब्सक्राइब मिल जाती है कि आप पूरी यूपी पर आज कर लेंगे चुनाब आती है आप यूपी की तरफ बयानबादी सब्सक्राइब मेरे वाई बोलें कि मुसल्मानों बच्छोड़ी चला रहे हैं मुराद बाद में यह बता रहे हैं जब है रवाद में उन्होंने कुछ नहीं क्या रही है यहां क्या करने जाके देखो उनके बगगर पत्ता नहीं इलता हुआ यूपी पे आप लड़े हो वो कुछ नहीं वो बीजेपी के आदमी है वी टीम है आप यह बता रहे हैं मैं आपको एक बता रहा हूं देखे बीजेपी कभी भी मुस्लिम बिरोधी नहीं रही है ना है ना थी न रहेगी अब इन से पूचिए मुस्लिम बिरोधी बीजेपी नहीं यह बिल्डोजर क्यों चलने ठोक दोप है उत्तर प्रदेश में सस्याद एंकाउंटर हुए प्रदेश में सस्याद एंकाउंटर हुए 37% मुसल्मान मरें रहते हैं लोगों पर जो गुंडे बदमास थे उनके उपर जो सरकारी जमीनों को घेर लेते थे अकलेश का नारा था 2017 में वो मुलाइम सिंग का नारा है खाली प्लॉट हमारा है अब वो प्लॉट जो खाली प् आखाली में जो है क्रीमिनल आज जो है हमारी बेटियां सुरक्षित हैं बहने सुरक्षित हैं वह रहां जो है यूपी में कोई को प्लॉट तलाक का कोई मुद्द नहीं है तर्पल तलाक सरीयत के मुकाबले चलेगा बिल्कुल तपलतलाक- अब इन को क्या वालोम इनकी शादी भी नहीं हुई है जब इनकी शादी हो जाएगी तब इनके वीवीं इनको बताएगे तो पॉलतलाग क्या होती थी इसफर्ष हुएं मोधीजी ने कि बहुत बड़ा बहुत बड़ा मुस्लिम माईलाओं पर एसां किया है बहुत और आज जो है मुसलिम भूल इलाकों छेत्र में कड़ेति था मैं था अप तो देखा आपने जो हमने मुस्लिम अद्दातों से बात की तो सपना अपना अलग-अलग मत्त है कुछ मुस्लिम मत्दाता अखले सरकार को जाते हैं कुछ और कुछ मुस्लिम मत्दाता योगी सरकार को बापिस देखना चाहते हैं मातु सर्मा डीके न्यूज मत्रा योगी य कि अजयो गी!